Hello dear students, B Com third year के ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट पेपर में Unit 3rd में HRM Mechanism में आज हम प्रमोशन की बात करेंगे। प्रमोशन यानी कि पदोन्नति। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि प्रमोशन कहते किसे हैं। Promotion is an upward movement of employee in the organization to another job higher in organization's hierarchy, यानी कि एक संगठन में कर्मचारी के ऊर्ध्वमुखी मूवमेंट को या गतिशीलता को प्रमोशन के नाम से जाना जाता है। जो ये प्रमोशन होता है यह व्यक्ति के पद और प्रतिष्ठा में वृद्धि करता है। तो इसलिए जैसा कि इसके नाम से ही क्लियर है, पदोन्नति यानी पद में उन्नति। तो इस प्रकार प्रमोशन का ये मतलब हुआ कि जब एक एम्प्लॉय को ऑर्गेनाइजेशन में पहले से ऊँचे पदों पर नियुक्त किया जाता है या कार्य पर लगाया जाता है तो इसे हम पदोन्नति के नाम से जानते हैं। So promotion is an upward movement of employee in the organization to another job higher in organization's hierarchy. अब बात करते हैं कि प्रमोशंस जो होते हैं उसको अप्लाई करने से या प्रमोशन की नीति होने से संगठन में क्या लाभ होते हैं या ये क्यों महत्वपूर्ण होता है। प्रमोशन इसलिए महत्वपूर्ण होता है कि इससे एम्प्लॉयज़ को कार्य में जो है इंटरेस्ट बना रहता है, उनका एक करियर पाथ डिसाइडेड रहता है कि वे वहाँ से ऊँचे पदों पर जा सकते हैं। तो अगर इसके एडवांटेजेस की बात करें तो सबसे पहले मैं कहूँगी कि a promotion provides an opportunity to the present employee to move into jobs that provide greater personal satisfaction, कि एम्प्लॉयज़ को इससे पर्सनल सेटिस्फेक्शन मिलता है। इसी के साथ साथ it offers opportunities to management to provide recognition and incentives to the better employees, कि इससे एक डिफरेंस करने का भी एक अपॉर्चुनिटी मिलती है कि जो एम्प्लॉयज़ डिज़र्व करते हैं उनको रिकॉग्नाइज़ किया जाए, उनको प्रमोशन प्रोवाइड करके। इसी के साथ साथ it generates within an organization beneficial pressures on work performances and desired behaviour of all members के सभी व्यक्तियों से एक वांछित व्यवहार के लिए उनके ऊपर एक, एक दबाव या एक उनके लिए एक अभिप्रेरणा का एक ग्राउंड प्रिपेयर करता है। It serves as an orderly, logical and prompt source of recruitment for management to fill vacancies as they arise. कि प्रमोशन जो होते हैं ये रिक्रूटमेंट का इंटरनल सोर्स भी होते हैं, क्योंकि एक्सटर्नल सोर्सेज के लिए एक लंबे और कॉम्प्लेक्स प्रोसीजर को फॉलो करना पड़ता है और प्रमोशन के द्वारा जो है इंटरनल, इंटरनली ही सोर्सेज को यूज किया जाता है और इस तरीके से ये एम्प्लॉयज़ के लिए और ऑर्गेनाइजेशन के लिए दोनों के लिए बेनिफिशियल होता है। It's provide internal mobility, it creates existing and prospective human resource inventory. इसी के साथ साथ उपक्रम में जो है ह्यूमन रिसोर्स की इन्वेंट्री यानी ह्यूमन रिसोर्स कितने हैं इसकी जानकारी रहती है और ये एक इन्वेंट्री अवेलेबल कराती है। Employees become dynamic enough and they adapt to change, और इस तरीके से उनमें एक गतिशीलता आती है और उनकी जो टैलेंट है वो डेवलप होता है और वो चेंज को भी अडेप्ट करने के लिए तैयार होते हैं। तो ये एम्प्लॉयज़ के लिए एक पॉजिटिव बात होती है। Employees may be able to reach any heights of their careers due to promotion scheme की। प्रमोशन स्कीम के कारण वह अपने करियर पाथ को डिसाइड कर सकते हैं और हाईएस्ट जो पोस्ट्स हैं वहाँ तक वह रीच कर सकते हैं। लेबर टर्नओवर is reduced. जब कर्मचारियों को पदोन्नति का अवसर मिलता है तो वह उपक्रम को छोड़ के जाने की बात नहीं सोचते, इसलिए ओवरऑल जो है लेबर टर्नओवर रिड्यूस होता है। Promotion has in built motivational value, इसमें मोटिवेशन भी मिलता है कर्मचारियों को। It forces an employee to use his knowledge, skill and abilities fully. इससे उनको अपनी योग्यताओं का भरपूर उपयोग करने का एक अवसर मिलता है और प्रेरणा भी मिलती है। If an employee fails behind in the race is also motivated to acquire the required skill. अगर उसे एक बार पदोन्नति नहीं मिलती है तो वह फर्दर इसके लिए प्रयास करने की कोशिश करता है और इस तरीके से अपनी स्किल्स को और नॉलेज को इम्प्रूव करने के लिए वह प्रिपेयर होता है। तो यह एक उपक्रम के लिए और एक एम्प्लॉय के लिए अच्छी बात होती है। It encourages employees to remain loyal and committed to their jobs and the organisation. इससे निष्ठा में वृद्धि होती है और वो ऑर्गेनाइजेशन के साथ में एक लगाव बनाए रख सकते हैं और लॉयल्टी जो है इसमें बढ़ती है, निष्ठा की भावना बढ़ती है। Employee become ready to assume challenges roles by improving their skills constantly to get promotion. इस तरीके से जो एम्प्लॉयज़ होते हैं उनकी टैलेंट का डेवलपमेंट होता है और वह नए नए चैलेंजेस को फेस करने के लिए तैयार होते हैं। इसी के साथ यह भी कह सकते हैं कि interest in training and development programme is also promoted. कि प्रमोशन के लिए अगर ये ग्राउंड होता है कि ट्रेनिंग होनी चाहिए तो इससे ट्रेनिंग और डेवलपमेंट कार्यक्रमों में भी जो एम्प्लॉयज़ हैं वो अपना इंटरेस्ट दिखाते हैं और उसको काफ़ी उत्साह के साथ में ज्वाइन करते हैं। The organisation can utilise the skills and abilities of its personnel more effectively and efficiently to build loyalty, morale and sense of belongingness in the employee. Promotion is very much important uh, to um, impress upon others that opportunities are available uh, to them too in the organization if they perform well. के अन्य व्यक्तियों को भी यह एक प्रेरणा प्रदान करता है जिनको कि पदोन्नति की आकांक्षा होती है, वह वह पदोन्नत व्यक्तियों को देख के प्रेरित होते हैं। It motivate employee to higher productivity, इससे उन्हें अच्छा कार्य करने की प्रेरणा मिलती है। जहाँ पे प्रमोशन के इतने एडवांटेजेस हैं वहाँ पे इसकी कुछ सीमाएँ भी हैं। तो इसकी जो एक सीमा है वो ये है कि जो प्रमोशन होता है वह उसके लिए ऐसा कहा जाता है कि इससे ऑर्गेनाइजेशन में नए व्यक्ति नहीं आते और जो एग्जिस्टिंग पर्सन है जिनके अंदर जो क्वालिटी है या जो जैसा उनका नेचर है या जैसा उनका वर्क स्टाइल है या टेक्निक है वो उन्हीं टेक्निक्स के अराउंड ही अपना परफॉर्मेंस देते हैं। तो नए चेंजेस देखने को या नई तकनीक के के लाभ जो है वो ऑर्गेनाइजेशन को नहीं मिलते।
The system become stagnant. इससे जो सिस्टम है वो काफ़ी स्थिर हो जाता है और उसमें चेंजेस नहीं आते। Promotion promotes inbreeding in which the company may not have new thinking to occur. Old ideas and habits are there. तो इस तरीके से वहाँ पे uh, वही आदतें और उसी कार्य व्यवहार के साथ में व्यक्ति अपना परफॉर्मेंस करते हैं। So old ideas and habits are perpetuated and the newer employee are introduced at lower level. कि जो नई जनरेशन है, जो ज़्यादा टैलेंटेड है, टेक्निकली ज़्यादा इफ़ेक्टिव है, एफिशिएंट है, उन व्यक्तियों को नीचे के पदों पर कार्य करना पड़ता है। यह इसके एक डिसएडवांटेजेस कहे जा सकते हैं, लेकिन इसके एडवांटेजेस ज़्यादा हैं। तो कहेंगे कि एक ऑर्गेनाइजेशन में प्रमोशन पॉलिसी तो होनी चाहिए, लेकिन रिक्रूटमेंट में इसको आनुपातिक रूप से या फिर एक राशनल वे में यूटिलाइज़ किया जाना चाहिए कि कुछ परसेंटेज पोस्ट जो है वह प्रमोशन से फिल की जाए और कुछ परसेंटेज एक्सटर्नल सोर्स से भरी जाए। अब बात कर रहे हैं हम कि प्रमोशन के बेसिस क्या-क्या होते हैं। प्रमोशन के दो बेसिस होते हैं, एक सीनियरिटी बेस्ड प्रमोशन होता है और दूसरा मेरिट बेस्ड प्रमोशन होता है। जैसा कि नाम से ही समझ में आ रहा है, सीनियरिटी का मतलब कि लेंथ ऑफ the service की एक एम्प्लॉय को एक कंपनी में या कार्य में रहते हुए कितने वर्ष हुए हैं, उसके अनुभव के आधार पर जब उसे पदोन्नति दी जाती है तो इसे सीनियरिटी बेस्ड प्रमोशन के नाम से जाना जाता है। The well established basis of promotions are seniority and merit. If seniority is the basis of promotion, an employee with the longest period of service will get promoted irrespective of whether he is competent to occupy a higher post or not. तो यहाँ पे योग्यता की बजाय व्यक्ति के कार्य की अवधि और उसके अनुभव के आधार पर उसे पदोन्नति दी जाती है। इसके क्या मेरिट्स हैं उनकी बात कर लेते हैं। इट इज़ फेयरली ऑब्जेक्टिव कि यह इसका जो उद्देश्य है वह अच्छा होता है कि व्यक्तियों को अनुभव को पहचाना जाना चाहिए, रिकॉग्नाइज और सम्मान दिया जाना चाहिए। It is easy to measure the length, इसका क्राइटेरिया जो है जिसको फॉलो करना ईजी होता है। With the base of seniority there is no scope of favouritism, तो पक्षपात की संभावना नहीं रहती है। By seniority everyone is sure of getting the promotion one day. सबको ये आश्वासन रहता है और एक कॉन्फिडेंस रहता है कि उनको भी पदोन्नति मिलेगी। It is easy to administer. Labour unions welcome seniority based promotion. Seniority and experience go hand in hand and therefore it is right and proper to make promotions on this basis. Subordinates are more willing to work under an older boss who has given many years of service to the company. Loyalty is rewarded, कि इससे निष्ठा बढ़ती है, स्वामी भक्ति बढ़ती है। This criteria work works as a Token of respect for senior employees. तो इस तरीके से इसके ये कुछ फ़ायदे रहते हैं या कहेंगे कि ये इसके कुछ प्लस पॉइंट्स है। This base of seniority further makes the employee disciplined and dedicated. Labour turnover will be comparatively less and there will be no threat to the existing organizational culture. कि लेबर टर्नओवर यानी कि कर्मचारियों का आना जाना इससे कंट्रोल होता है, कम होता है, क्योंकि जब उन्हें पदोन्नति मिलती है तो वो उपक्रम में बने रहना चाहते हैं। This system is quite cost effective as external hiring cost can be avoided. तो इस तरीके से सीनियरिटी बेस्ड प्रमोशन के कुछ बेनिफिट्स होते हैं या इसके मेरिट्स होती हैं। अब बात कर रहे हैं हम इसकी डीमेरिट्स की कि जब सीनियरिटी के बिहाफ पे प्रमोशन दिया जाता है तो इसकी क्या डीमेरिट्स रहती हैं। इसमें है कि the learning capabilities of people में डिमिनिश की उनकी सीखने की क्षमता कम हो जाती है, क्योंकि सीखने की आवश्यकता ही नहीं है, सिर्फ अनुभव के आधार पर व्यक्ति को पदोन्नति दी जाती है। It demotivate the young and more competent employees and results greater employee turnover. कि जो ज़्यादा टैलेंटेड व्यक्ति हैं, स्टाफ है, उनको इससे एक डीमोटिवेशन मिलता है कि टैलेंट की बजाय अनुभव या लेंथ ऑफ सर्विस को प्रमोशन का क्राइटेरिया बनाया गया है। It kills the zeal and interest to develop as every day will be promoted, everybody will be promoted without showing any all round growth of promise. कि व्यक्तियों को कुछ सीखे बिना ही, नई डिग्री या नया टैलेंट लिए बिना ही प्रमोशन मिलेगा, तो इस तरीके से उनका उत्साह ख़त्म हो जाता है। And excessive emphasis on seniority may violate employee attitudes about the right way of getting ahead. तो इस तरीके से उन्हें सही दिशा में जाने का और अधिक काम करने का और अधिक टैलेंट दिखाने का एक जो है कोई मोटिवेशन नहीं होता है। Promotion seniority frustrates really talented employee as they will have to wait to their turn of promotions. The organization is deprived of external talent. तो इस तरीके से इसमें कुछ ये डिमेरिट्स होते हैं। Seniority criterion destroys the initiative of people. अगर इसको समाप्त किया जाए तो कुल मिला के यह कहा जाएगा कि जो टैलेंट होता है वो इससे फ्रस्ट्रेटेड होता है और जो ज़्यादा इफ़ेक्टिव और एफिशिएंट और टैलेंटेड पर्सन होते हैं उनको अपनी पदोन्नति के लिए इंतज़ार करना होता है, तो यह उनके टैलेंट के लिए एक नेगेटिव बात होती है। तो इस तरीके से सीनियरिटी बेस्ड जो प्रमोशन है उसमें ये कमियाँ देखी गई हैं कि seniority is no indication of competence. यह भी कहा जाता है कि ज़रूरी नहीं है कि जो व्यक्ति अनुभव है, अनुभवी है, वह व्यक्ति काफ़ी टैलेंटेड हो, टेक्निकली स्मार्ट हो या फिर उसके पास में कई सारी डिग्रियाँ हो, सिर्फ लेंथ ऑफ the service के बिहाफ पर उसे प्रमोट कर दिया जाता है। अब बात कर रहे हैं मेरिट बेस्ड प्रमोशंस की कि मेरिट बेस्ड प्रमोशंस क्या होते हैं। जैसा कि नाम से क्लियर है, merit based promotions occurs when an employee is promoted because of superior performance in the current job. Merit here denotes an individual's knowledge, skill, abilities and efficiency as measured from his educational qualifications. की जब एक व्यक्ति को उसकी योग्यता, उसकी कुशलताओं और उसके चातुर्य के आधार पर उसे पदोन्नति दी जाती है। तो इसको कहते हैं कि यह योग्यता पर आधारित पदोन्नति है। और इस पदोन्नति विधि से जो टैलेंटेड व्यक्ति हैं उनको काफ़ी एनकरेजमेंट मिलता है और वो और ज़्यादा बेटर करने का कोशिश करते हैं। Promotion on behalf of merit के जो अगर एडवांटेजेस की बात कहें या मेरिट की बात कहें तो कहेंगे कि promotion by merit is reward to encourage those employees who make a successful effort to increase their knowledge और skill and who maintain a high level of productivity. इसी के साथ साथ ये भी कहा जाएगा कि it places high value on advancement on merit की इससे जो है योग्यताओं को प्रोत्साहन मिलता है, उसको वैल्यू दी जाती है। It motivates employee to work hard, it helps the employee to focus attention on talented people कि इससे जो होता है टैलेंट को प्रोत्साहन मिलता है। It helps employer to focus, जो नियोजक है उसकी भी, उसका भी ध्यान उन व्यक्तियों पे जाता है जो व्यक्ति ज़्यादा टैलेंटेड होते हैं और अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं। It also inspires other employees to improve their standards of performance. दूसरे व्यक्तियों को भी प्रेरणा मिलती है कि वह अच्छा परफॉर्म करें। Efficiency is encouraged, recognised and rewarded. ये भी एक अच्छी बात है कि एफिशिएंसी को रिकॉग्नाइज किया जाता है। And competent people are retained because better prospects are open to them. तो इस तरीके से टैलेंटेड व्यक्ति जो है वो ऑर्गेनाइजेशन में बने रहते हैं, तो ऑर्गेनाइजेशन के लिए वह एक असेट की तरह होते हैं। प्रोडक्टिविटी इंक्रीजेस और इससे उत्पादकता और कार्यक्षमता भी बढ़ती है। Organisation goal can be attained effectively and efficiently. जहाँ पे इसके कुछ बेनिफिट्स हैं, अगर इसके बेनिफिट्स के साथ साथ इसके कुछ लिमिटेशंस या डीमेरिट्स भी हैं, उनकी भी बात कर लेते हैं। तो इसमें डीमेरिट में यह कहा जाएगा कि व्यक्ति टैलेंटेड तो होता है, स्किल्ड तो होता है, लेकिन कई सारी चीज़ें अनुभव से और व्यवहार से भी सीखी जाती हैं, तो यहाँ पे उस चीज़ की उपेक्षा होती है या वह नेग्लेक्टेड रहता है। It is not easy to measure merit, personal prejudice and bias and union pressures may come in the way of promoting the best performer. कि ये ऐसा नहीं कहा जा सकता है कि इसमें पक्षपात नहीं होगा, कि पक्षपात की स्कोप इसमें रहता है। When young employees get ahead of other senior employees in an organization, this creates frustration and disappointment among senior person. इससे जो वरिष्ठ व्यक्ति हैं जिनको सेवा करते हुए काफ़ी समय हो गया, उनका, उनको एक हतोत्साहित होने का एक अनुभव होता है। They may feel insecure and may even quit the firm. तो फिर वह कंपनी को छोड़ के जाने के बारे में सोच सकते हैं। Also past performance may not guarantee future success of an employee. कि ज़रूरी नहीं है कि एक व्यक्ति जो कि एकेडमिक या टेक्निकल फील्ड में बहुत अच्छा है वह ऑर्गेनाइजेशन में अच्छा स्टेबल रहेगा और अच्छा परफॉर्मेंस भी देगा, इसकी कोई गारंटी नहीं है। Loyalty and length of service is not properly rewarded. It is generally considered as less cost effective due to additional hiring cost. कि इसको जो, इसकी जो एक डिमेरिट है कि it is generally considered as less cost effective due to additional hiring cost की इसमें इस तरीके से कॉस्ट भी ज़्यादा होती है। सो ये कहेंगे कि इसको जो है लेस कॉस्ट इफ़ेक्टिव कहते हैं due to additional hiring cost की इसमें कुछ और भी खर्चे करने पड़ सकते हैं। तो इस तरीके से इसको जो बोला जाता है कि ये कॉस्ट इफ़ेक्टिव नहीं है। It is opposed by idle employee and union leaders की जो है ये जो यूनियन लीडर के द्वारा इसका जो है विरोध किया जाता है क्योंकि सीनियर पर्सनस को इससे अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती है। तो इस तरीके से कहेंगे कि जो promotion on behalf of merit होता है उसमें भी कुछ सीमाएँ होती हैं जिनकी कि अभी हमने बात की कि इसमें पक्षपात की संभावना रह सकती है और जो है जो सीनियर पर्सन है उनका एक्सपीरियंस इससे इग्नोर होता है तो वो कंपनी को छोड़ के जाने का सोच सकते हैं और ज़रूरी नहीं है कि जो पास्ट परफॉर्मेंस है वो कंटिन्यू रहे। And there is scope of favouritism in merit promotions कि यहाँ पे जो है फेवरेटिज्म हो सकता है। Loyalty and length of service is not properly rewarded, ये भी एक इसका ड्रॉबैक मैंने बताया। And it is generally considered as less cost effective due to additional hiring cost and it is opposed by idle employee and union leaders. तो इस तरीके से प्रमोशंस के जो भी क्राइटेरिया हैं उनके अपने अपने प्लस और माइनस या पॉजिटिव्स या नेगेटिव्स हैं। तो रिक्वायरमेंट इस चीज़ की होती है कि दोनों को एक बैलेंस्ड वे में यूज़ किया जाए कि जहाँ पे टैलेंट की ज़रूरत है वहाँ पे कुछ रेशो में on behalf of merit promotion किया जाए और कुछ कार्य ऐसे होते हैं जिसमें अनुभव की बहुत ज़रूरत होती है तो वहाँ पे अनुभवी व्यक्तियों को महत्व दिया जाए और वहाँ पे जो प्रमोशन का क्राइटेरिया हो वह सीनियरिटी होना चाहिए। That's all for today. Next class में हम पढ़ेंगे कि प्रमोशन पॉलिसी में क्या-क्या बातें होनी चाहिए, प्रमोशन पॉलिसी क्या होती है और इसमें क्या-क्या इंक्लूडेड रहना चाहिए। इसी के साथ-साथ हम डिमोशन के बारे में भी बात करेंगे। Till then take care.